Hello friends, welcome back to my channel Parul vlogs and craft ideas. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने लाई हूँ एक वीडियो जो कि है एक लैंप की, जो कि है एक हैंगिंग लैंप, जो कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स चलिए, बस यही लैंप मैं आज आपके साथ बनाना शेयर करूँगी। ये है थ्रेड लैंप फ्रेंड्स, इस ये धागे से बना हुआ है फ्रेंड्स। और ये देखिए ऊपर यहाँ पे मेरे स्पेस खाली थी एक, मैं सोच रही थी लाने की, ख़रीद कर के कुछ लैंप यहाँ के लिए लेकर आऊँ और यहाँ पर हैंग करूँ, बट फिर मैंने ये अपने आप ही घर पे हैंडमेड अपना खुद बना लिया फ्रेंड्स थ्रेड से। तो ये देखिए इसका लुक थोड़ा सा, ये अभी लाइट ऑन है, अभी इसका ये जो वायर है थोड़ा साइड से लटक रहा है, इसको मैं सेट करूँगी फ्रेंड्स। और ये देखिए लाइट बंद करने के बाद का लुक, और ये देखिए चलाने के बाद का। तो फ्रेंड्स चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हमें चाहिए इसके लिए एक ऊन, ऊन का गोला ये, और जो कि मैंने पुराने स्वेटर से उधेड़ लिया है। मेरे पास एक पुराना स्वेटर था मेरे बच्चों का, उसे मैंने उधेड़ कर ये गोला बना लिया है ऊन का। और चाहिए मेन सबसे इम्पोर्टेंट फेविकॉल, और ये सीज़र वगैरह चाहिए हमें। और ये हमारा रफ कटोरा है एक, इसमें मैं पुराना रफ कटोरा है, इसमें मैं फेविकॉल को घोल लूँगी। और हाँ फ्रेंड्स, इसका सबसे मेन जो पार्ट है, मेन चीज़ जो है, जो हमें चाहिए वो है एक ये बैलून, ये जो बड़ा बैलून है। तो ये देखिए इस तरह से अब फेविकॉल में पानी मिलाकर और ये कपड़ा ले लिया है मैंने, थोड़ा सा यहाँ पे गंदा होगा क्योंकि फेविकॉल का काम है, तो इसलिए मैंने एक रफ कपड़ा ले लिया है। अब इस कटोरे में मैं डाल रही हूँ फेविकॉल और इसमें थोड़ा सा मैं मिक्स करूँगी पानी। ये देखिए अच्छा ज़्यादा फेविकॉल लेना है हमें, अभी तो मैं थोड़ा थोड़ा रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले रही हूँ। और इसमें हम पानी मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा सा, इतना भी पानी नहीं मिलाना है हमें कि ये ज़्यादा पतला हो जाए, बस थोड़ा पानी और ज़्यादा फेविकॉल मिलाकर हमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। ये हैंगिंग लैंप बहुत प्यारे लगते हैं फ्रेंड्स। तो मेरे बीच में जो हॉल में इसका एक हुक लगा हुआ था, मैं काफ़ी दिनों से सोच रही थी उसमें मैं कुछ लगाऊं लाकर, तो फाइनली मुझे एक आइडिया आया क्यों ना मैं अपने आप बनाकर इसमें हैंगिंग लैंप लगाऊं। तो इसी तरह से अब मैंने ये हैंगिंग लैंप बनाकर अपने हॉल के जो ये मेरा हुक था उसमें मैंने लगा लिया है फ्रेंड्स। तो ये देखिए ये हमारी फेविकॉल डाल लिया है हमने इसमें, और बस अब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं मिलाना है हमें पानी, थोड़ा सा पानी मिलाना है।
ये देखिए, बस थोड़ा सा पानी इस तरह से हम अच्छे से फेविकॉल में मिक्स कर लेंगे। पानी कम, फेविकॉल ज़्यादा। बस ये इस तरह से मैंने घोल लिया था फ्रेंड्स। घोलने के बाद अब हम मैंने घोल बना लिया है और अब ये जो हम, हमारे पास जो ऊन है वो हम इसमें निकाल कर इसको ऊन को भिगो लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें फेविकॉल वाले इसमें पेस्ट में, और वो जो ऊन है हमारी उसको हम मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स इस तरह से। ये देखिए, अब ये ले लिया है हमने इधर फेविकॉल और ले लिया है अब हमने गोला, सॉरी ऊन का गोला यानी कि थ्रेड, और इस तरह इस तरह से हम पूरा गोले में से निकाल निकाल कर ये जो हमारी जो ऊन है, ये जो हमारा थ्रेड है पूरा भीग जाना चाहिए फ्रेंड्स। ये देखिए अच्छे से लपेट लूँगी मैं इसे बिल्कुल फेविकॉल में, सारा गोला निकाल निकाल के इस तरह से ही हमें निकाल के इसमें डालना है। और फिर इसका जो सिरा था ऊन का वो लेकर अब हम बैलून पर लपेटना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। ये बहुत ही थोड़ा सा गंदगी वाला काम हो रहा था, हमने नीचे ना पेपर बिछा लिए थे काफ़ी, क्योंकि अगर पेपर नहीं बिछाते तो हमारा नीचे का जो स्पेस है ये गंदा हो जाएगा, तो पेपर वगैरह बिछा कर करिएगा फ्रेंड्स। ये ये देखिए इस तरह से हमने बलून पर ये लपेटना शुरू कर दिया है थ्रेड इस तरह से। ये देखिए ये काफ़ी गंदा <laughs> सा काम हो रहा था, चिपचिपा सा, पूरे मेरे हाथ गंदे हो चुके थे, फेविकॉल में चिपक चुपक चुके थे, बट अब ये करना है तो गंदे तो होंगे ही, बट कोई नहीं। इस तरह से अब मैं इसे पूरा लपेट लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से ये लपेटते लपेटते अब हमें इस तरह से लपेटना है, हमें पूरा कवर कर लेना है फ्रेंड्स। लपेट लपेट कर अब हम इस बैलून को पूरा अच्छे से कवर कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ही हमने इसे लपेट लपेट कर पूरा कवर कर दिया है फ्रेंड्स। हमें बिल्कुल बैलून का स्पेस बहुत ही कम छोड़ना है, जो नीचे से बैलून दिखाई देगा हमें नहीं छोड़ना है। इस तरह से अच्छे से हमें पूरा थ्रेड इसको कवर करना है, थ्रेड को पूरा बिल्कुल भी वो गोला जो मेरे पास था पूरा मैं इस पर सारा लपेट दूंगी। और ये देखिए ऑलमोस्ट डन होने वाला है मेरा, ये पूरा कंप्लीट होने वाला है। और ये देखिए इस तरह से लपेट लपेट कर मैंने अपना पूरा गोला ख़त्म कर लिया है। और बाकी बचा कुचा फेविकॉल अब जो हम थोड़ा सा फेविकॉल और अच्छे से इसमें घोल कर थोड़ा सा पानी, ये देखिए इस तरह से बाकी इसके ऊपर हम डाल देंगे, ताकि जहाँ जहाँ भी हमारा फेविकॉल रह गया था और अच्छे से मजबूती आ जाएगी और टाइटनेस भी आ जाएगी फ्रेंड्स। इस तरह से हम घोल कर थोड़ा सा फेविकॉल सारे बैलून के ऊपर डाल देंगे और ताकि ये हमारा पूरा अच्छे से कवर हो जाए। और अब हम इसको रख देंगे सूखने के लिए। इसको सूखने के लिए चाहिए फ्रेंड्स पूरे ये पूरी ओवरनाइट चाहिए, एक रात चाहिए हमें। तो अब हमने ये मैंने रख दिया है पूरा सुखाने के लिए फ्रेंड्स।
तो ये देखिए हमारा अब ये सूख कर बिल्कुल रेडी हो चुका है, अच्छे से सख्त हो गया है बिल्कुल। तो अब हम इसको थोड़ा थोड़ा अलग करना शुरू करेंगे, बहुत ही केयरफुली करेंगे हम ये काम। थोड़ा थोड़ा बीच में से इसको अलग कर लेंगे और ऊपर से कैंची से हम इसे कट कर देंगे बैलून को। और ये बिल्कुल इसको हमने अलग कर लेना है बिल्कुल। बहुत ही सावधानी से हमें इसको अलग करना है बैलून को। और फिर हमारा अंदर से ये लैंप निकल कर आता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा लैंप रेडी हो चुका है इस तरह से। ये देखिए, अब मैं इसमें लगाऊँगी फ्रेंड्स लाइट। लाइट आपके ऊपर है फ्रेंड्स, चाहे तो आप इसमें लगा सकते हैं दिवाली वाली लड़ियाँ, या फिर मैं इसमें लगा रही हूँ एक होल्डर, उसमें मैं लगाऊँगी बल्ब। ये देखिए, ये होल्डर है मेरे पास, इसमें मैं बल्ब लगाऊँगी, इसको मैं इसके अंदर फिक्स करती हूँ अब। ये देखिए, इस तरह से इसमें मैंने डोरी अटैच कर रखी है और ये ऊपर से थोड़ा सा हम इसको इस तरह से, ये देखिए, ऊपर से हल्का सा ये वायर निकाल लेंगे और वायर को ऊपर को खींच के फिर ये हमारा होल्डर अंदर की तरफ़ फिक्स हो जाएगा। जब ऊपर हम हैंग करेंगे तो अच्छे से ऊपर टच हो जाएगा ये हमारा। और इसमें हमने लगा दिया है एक बल्ब। और ये देखिए फाइनल लुक हमारे लैंप का। बड़ी ही आसानी के साथ हमने एक हैंगिंग लैंप घर पर ही तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। और ये देखिए ये मेरा हुक था जो खाली था, इसके लिए मुझे लैंप लाना था। तो अब मैं लैंप नहीं लाने वाली हूँ और मैंने अपना लैंप घर पर ही तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। और ये देखिए मैं लाइट बंद करके दिखाती हूँ आपको लुक। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रहा था ये। बस इसका फ्रेंड्स, इसका ये जो वायर है ये लटक रहा है अभी नीचे। अभी मैं, मेरी इतनी हाइट नहीं है ऊपर तक, मैं इसको शाम को करवाऊंगी सही से सेट। और ये देखिए अच्छे से इसकी वायर मैं ऊपर से अच्छे से फिट करवा कर ये बिल्कुल बहुत ही सुंदर सा लुक दे रहा है फ्रेंड्स हॉल में इस हुक पर। ये हुक मैंने पहले से ही रखवा रख, लगवा रखा था इस पर लैंप लगाने के लिए। और ये देखिए हमारा ब्यूटीफुल सुंदर सा लैंप रेडी हो गया है घर पर ही। तो फ्रेंड्स ये बनाना है बहुत ही आसान और ये बस बहुत जल्दी बन जाता है। बनाने में इसे कोई परेशानी नहीं है, बट बस हमें जो भी टाइम लगता है इसको सूखने के लिए टाइम लगता है, जो कि वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। हमें एक पूरी रात का समय हमें लगता है इसको सुखाने के लिए, लेकिन वैसे बनाने में बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है फ्रेंड्स। और ये देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए आइडिया के साथ, और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।